वेलकम टू इलाइट अकेडमी चलिए आज लोग हम स्टार्ट करते हैं किलास 11th NCRT चैप्टर 3 चैप्टर 3 क्या है टिग्नोमेट्रिक फंक्शन इस किलास में हम लोग पढ़ेगे टिग्नोमेट्रिक फंक्शन के जितने भी कंसेप्ट है उनको बेसिक से समझेगे और इस किल किलास में केवल यह किलास आपकी केवल और केवल कंसेप्ट की होगी ठीक है यदि आप इस किलास को पूरा देखोगे तो आपको टिग्नोमेट्रिक बिल्कुल एकदम बेसिक से किलियर हो जाएगी तो चलिए आज की किलास स्टार्ट करते हैं टिग्नोमेट्रिक फंक्शन टिग्नोमेट्री होती क्या है, चलिए जी, स्टार्ट करते हैं, देखेगा, सबसे पहले हम टिग्नोमेट्री में बात करते हैं, एंगल क्या होता है, एंगल कैसे बनाया जाता है, ठीक है, आप लोगों ने 10th में coordinate geometry पढ़ी होगी, वहाँ पे आपको यह axis बताए गए होगे, इसको बोला जाता है x axis, इसको बोला जाता है y axis, चलिए जी, यदि हम यहाँ से इस साइड को जाते हैं, तो इसको बोला जाता है positive direction, और यदि हम यहाँ से इस साइड को जाते हैं, तो इसको बोला जाता है negative direction, बात के लिए इसको बो हुए है ये कोई initial line है ठीक है ये क्या है initial line ये initial line है लेकिन यदि हमें initial line से इस साइड को rotate किया जाए ठीक है मतलब यदि Getilah initial line की तरफ को आप आपका मुँम इधर है आपका चेहरा इधर है आप इधर को देख रहे है और आपको left की डारेक्शन में मुढ़ना है और इधर कोई अलग रास्ता है ठीक है ये अलग कोई डारेक्शन है जिस साइड आपको rotate होना है तो यदि आप left में rotate होगे तो left का मतलब होता है ये होगी plus side यदि आप इस side को rotate होगे तो ये होती है negative side बात के लिए इस point को बोला जाता है vertex क्या vertex ये vertex बोली जाती है और इसको बोला जाता है terminated side क्या terminal side चलिए जी यदि terminal side initial line के left में है तो जो यहाँ पे angle बनेगा जो ये बीच का angle बनेगा ये होगा positive angle और ये टर्मिनल side initial line के right में है तब ये बोला जाएगा negative angle बात समझ में आई यदि मतलब हम left में चलेगे तो positive right में चलेगे तो negative चलिए ये आगे चलकर positive angle negative angle बहुत सब यूज है इनका तो इसको थोड़ा सा ध्यान से समझ येगा डिगरी डिगरी क्या होता है देखेगा यहाँ पे ये को initial line है यदि मैं इसको एक पूरा round घूम के आऊं हम यहाँ पर पूरा round घूम के आए यहाँ पर यह हो जाता है complete 360 डिगरी ठीक है एक जो complete round होता है वो होता है 360 डिगरी यदि मैं इसको हाप कर दूँ माले जाए यहां से हमने इधर के आप ठीक है पूरा round ना जाकर यहाँ पर हाप हुआ तो इसको बोला जाएगा 90 डिगरी ठीक है चलिए इसी तरीके से यदि मैंने इसको ऐसे परपेंडिकुलर किया तो यह बोला जाएगा 90 डिगरी यहां पर 180 डिगरी होगा एक complete line तो यदि इस एंगल का भी हाप कर दिया जाए तो इसको बोला जाएगा 90 डिगरी बात के लिए चलिए यदि हम यहां पर देखो यदि मैं यह एंगल ऐसे ले रहा हूं ठीक है यह माल लेकिन यह 30 डिगरी negative direction में है यह positive direction में है बात के लिए चलिए जी एक डिगरी में यहां पर थोड़ा सा concept याद रखिएगा concept यह है कि जो एक डिगरी होता है एक डिगरी में होता है 60 मिनट और एक मिनट में होता है 60 सेकंड आप यह तो जानते होगे लेकिन यह याद रखिएगा एक डिगरी में होता है 60 मिनट क्या एक डिगरी में होता है 60 मिनट किलियर चलिए आगे चलते है दूसरी बात देखो दूसरा एंगल होता है रेडियन में रेडियन में कैसे मतलब मालिय जाए कोई सर्किल है सर्किल का पात आपको दिया गया है ठीक है आपको यहां से यहां तक चलना है इसका कोई सेंटर होगा यदि यह इसकी रेडियस है आर ठीक है ये radius है R और ये चली हुई दूरी है L मालिया हम यहां से और यहां तक चले ये दूरी L है यदि हम इस angle को theta को R और L में represent करेगे यदि हम इस theta को R और L में represent करेगे तो angle जो निकल के आता है वो radian में आएगा क्या theta equal होगा L upon R चली गई दूरी upon radius तो ये जो थीटा निकल के आएगा ये क्या होगा ये radian होगा radian में ठीक है radian में ये किसमें होगा radian में यदि आपको मतलब कोई distance दी गई है arc की distance दी गई है arc दिया गया है आपको L ठीक है और radius दी गई है आपको R arc बोला जाता है चाप को यदि आपको चाप दिया गया है L और त्रिज्या दी गई है R और आपसे theta पूछा है तो theta क्या होगा L upon R radian लेकिन यदि आपको इसको degree में बदलना हो जैसे माल ले जाए आपको देखो 60 degree दिया गया है ठीक है आपको इसको radian में बदलना है मतलब πाई में convert करना होगा किस में convert करना होगा पाई में तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि पाई की value क्या होती है पाई की value होती है 180 degree ठीक है कहाँ पर angle में यदि आप angle की बात करोगे तो पाई की degree होती है 180 degree और यदि आप fraction में बात करोगे तो पाई की value होती है 22 बटे 7 या फिर 3.14 ठीक है तो आप यह दो value याद रखिएगा यदि angle है तो 180 degree और यदि पाई fraction में है तो 22 बटे 7 तो अब आप समझेगा कि यदि हमें जो angle में दिया गया है माले आपको theta दिया गया है 60 degree और आपको radian में convert करना है तो theta इकवल क्या होगा 60 degree into हमें convert करना पाई में आप सब लोग जानते हो कि यदि कोई number है 8 जिस number से हम इसमें multiply करते है उसी में divide कर दे तो इस पर कोई effect नहीं पड़ता तो यहाँ पर pi की value क्या होती है 180 यदि हम यहाँ पर pi से multiply कर रहे है और इसको साथ-साथ 180 से divide कर दे तो इस complete में कोई change नहीं होगा बस अब यहाँ पर solution कर लीजे 0 से 0 cancel हो जाएगा 6 18 3 बार तो क्या जाएगा pi by 3 तो theta की value क्या है pi by 3 यह radian में होगी ठीक है किसी में होगी? radian में बात समझ में आई? चलिए जी यह radian में होगी तो जब आप radian में value दी गई होगी तो आपको वहाँ पर angle में change करना होगा तो क्या करेगे? यदि आपको value radian में दी गई है और आपको angle में change करना है तो वहाँ पर आप pi की value क्या रखोगे? ये radian में दिया गया है आपको angle में convert करना है तो theta equal क्या जाएगा 2 into 180 upon 3 आपने pi की value रख दी कितनी हो गई 180 बात किलियर चलिए जी तो यहां पर क्या जाएगा 3 से कितनी बार जाएगा 6 बार और 6 टूजा 12 तो कितना जाएगा 120 degree बात किलियर तो theta की value degree में convert कैसे करेगे radian में convert कैसे करेगे यह सब कुछ किलियर हुआ चलिए जी उमीद है आपको सब कुछ अच्छे से समझाया होगा अब आप next देखिएगा देखिए मैंने आपको बताया कि जो 1 degree होता है वो कितना होता है 60 minute होता है और 1 minute जो होता है वो 60 second होता है ठीक है इसी तरीके से एक radian जो ह होता है रेडियन जो होता है वो 180 अपोन पाई होता है क्या होता है 180 अपोन पाई या फिर 1 degree ले लिजिए पाई अपोन 180 ठीक है जैसे मैंने अभी आपको बताया कि यदि हमें radian में convert करना हो तो radian में convert करना हो तो हमें वहां पर पाई अपोन 180 रेडियन लिखना होगा और यहां पर डिगरी लिखना होगा बात के लिए चलिए जी उमीद है यह सब कुछ आपको समझाया होगा इसके बाद चलते हैं next concept पे जैसे यहां पर हम एक example कर लेते example को समझिएगा जैसे माल ले जाए आपको दिया गया 40 degree 20 minute आपको यह convert करना किसमें radian में किसमें radian में चलिए जी तो सबसे पहले तो आप यहां पर क्या करोगे देखो यह degree में है यह minute में है तो आप इसको भी किसमें convert करोगे minute में convert करोगे minute में convert करोगे तो जैसे आपको बताया एक degree होता है 60 minute तो यहां से यदि मैं निकालना चाहूं यदि यहां से हम जाना चाहे तो 1 minute होगा 1 upon 60 degree तो यहां पर कितना है 20 minute यदि मैं 20 minute की value निकालो तो 20 upon 60 degree होगा मतलब 1 upon 3 degree होगा तो आप इसके स्थान पर क्या लेख सकते हो 1 upon 3 degree लिख सकते हो तो यहां पर क्या लिखा जाएगा यह हो जाएगा 40 degree प्लस 1 upon 3 degree ठीक है मतलब यह हो जाएगा 4 या 4 या 12 120 प्लस 1 कितना हो जाएगा 121 upon 3 degree यह degree में है आपको convert किस में करना है radian में तो मैंने बताया था जब आप radian में convert करोगे तो pi upon 180 क्या लिखोगे pi upon 180 अब यहां पर चेक करोगे कि यहां पर कुछ कटेगा नहीं यदि कुछ कटता तो यहां पर कुछ cancel होता तो हम उसको cancel कर देते लिए यहां पर कुछ भी cancel नहीं होगा तो इस cancer आ जाएगा 121 pi upon 18 की 3 में multiply करेगे ठ्रातिया 14 ठीक है तो आपका answer क्या हो जाएगा 121 pi upon 550 answer किसमें radian में यह किसमें आया radian में बात समझ आई चलिए जैसे दूसरा example ले हम यदि आपको radian में दिया गया हो आपको angle दिया गया है 6 radian क्या दिया गया 6 radian मतलब 6 radian ठीक है अब आपको एक convert करना है किसमें डिगरी में तो जब आपको radian में value दी गई हो आपको पता है 1 radian equal होता है क्या 1 radian equal होता है 180 upon pi degree यह सब चीजे अभी बता ही आपको हमें यहापे 6 radian दिया गया है ठीक है 6 radian दिया गया है तो यह हो जाएगा 6 into 180 upon pi degree ठीक है अब देखो आपको यहापे degree में convert करना है तो सीधी सी बात है pi को remove करना पड़ेगा तो pi को remove करेगे यहाँ पे 22 बटे 7 value रखकर ठीक है 22 बटे 7 value रखकर तो यह हो जाएगा 6 into 180 upon 22 बटे 7 तो यह 7 कहाँ चला जाएगा ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा 22 गुणा 7 22 multiply 7 ठीक है अब आपको यहाँ पर बस यह cancellation कर लेना है यदि cancel होगा तो ठीक है यदि cancel नहीं होगा तो उसी में रख देगे बात के लिए चलिए वैसे यहाँ पर 2 से cancel हो जाएगा 11 और यह 9 बार जाएगा 9 की 6 में multiply करेगे 54 अपोन 11 इंटु 7 ठीक है अभी 7 भी बाकी है तो आप यहाँ पर 7 से multiply करोगे 0 7 फोरजा 28 टू केरी 75 जा 35 ओर टू 37 अपोन 11 डिगरी बात के लिए यह आपका डिगरी में आंसर आ जाएगा बात के लिए हुई यहाँ तक चलिए जिए मतलब gradient में कैसे convert करते है डिगरी में कैसे convert करते है यह सब चीज़े यहाँ पर आपको clear हो गई ठीक है इस concept पे चलते है next concept को देखेगा आपने 10 में एक थोरम पढ़ी होगी पाइथागोरस थोरम ठीक है A B C पाइथागोरस थोरम यदि मैं इसको A ले लेता हूँ इसको B ले लेता है तो बाइथागोरस थोरम क्या होगा C स्कौर इकवल होता है A स्कौर पलस B स्कौर मतलब इसको बोला जाता है hypoteness का स्कौर बराबर होता है base का स्कौर पलस perpendicular का स्कौर बात के लिए यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं चलिए जी यदि हम यहाँ पे बात करें एंगल की देखो आप लोगोंने 10 में पढ़ा होगा sin theta, sin theta equal होता है perpendicular upon hypotenuse, मतलब B upon C आ जाएगा, इसी तरह cos theta equal होता है, sorry, cos theta equal होता है base upon hypotenuse, मतलब A upon C, देखो ये सब चीजे आपको याद होगी, फिर भी यदि आप मतलब थोड़ा सा भूल गए हो, तो इसको revise कर लीजेगा, यहाँ पर मैं आपको एक concept बताता हूँ, sin cos theta याद करने का, देखो हिंदी में हिंदी में होता है, लाल, बटे, कका, ठीक है, यदि English की बात करें, मैं आपको दोनों में बताऊंगा, English की बात करें, तो English में होता है, P, B, P, ठीक है, और नीचे आएगा, H, H, B, अब इसका एक keyword है, उसको याद रखेगा, देखो हिंदी में हमने याद रखा, लाल, बटे, कका, जो पहला, पहला होगा, इसको हम लेगे, साइन, इसके बाद हम लेगे, जो ये second होगा, इसको हम लेगे, कोस, और जो last में बचेगा, उसको हम लेगे, 10, ठीक है, 10, क्या लेगे, 10, अब देखेगा, लाल, बटे, कका, L, से, L, से होता है, लंब, ठीक है, और कैसे होता है, कर्ण, हिंदी में, लंब और कर्ण, मतलब, साइन पहले आया है, तो साइन में आएगा, लंब, बटे, कर्ण, बात के लिए, चेलिये जी, इसी तरीके से, आ, आ का मतलब होता है, आ धार, ठीक है, आधार मतलब बेस ठीक है दूसरा के का मतलब होता है कर्ण तो कोस थिटा क्या हो जाएगा आधार बटे कर्ण किलिया चलिए जी जैसे टैन थिटा टैन थिटा में क्या है एल एल का मतलब लंब आ का मतलब आधार तो टैन थिटा हो जाएगा लंब बटे आधार ठीक है इसी त पाकिस्तान भूका प्यासा यहां पर आप क्या बोलोगे हिंदुस्तान हरा भरा ठीक है यहां पर भी सेम है जो पहला होगा वो क्या होगा साइन होगा इसके बाद जो होगा उसको आप क्या बोलोगे उसको आप कोस बोलोगे और उसके बाद क्या होगा उसके बाद टैन होगा ठीक है, देखे, हमने बोला पाकिस्तान भूका प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, तो sign का होगा P, P का मतलब perpendicular upon H, H का मतलब hypotenus, ठीक है, cos, cos का मतलब क्या होता है, B, B का मतलब base upon H, H का मतलब hypotenus, ठीक है, 10, 10 का मतलब perpendicular upon base, बात किलियर चलिए जी उम्मीद है ये ट्रीक आपको याद रहेगी और आप कभी भी साइन कोस में कन्फ्यूज नहीं रहोगे ठीक है चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट पर चलते हैं यहाँ पर आपको कुछ फोर्मूले वगेरा याद रखने होगे जैसे यदि मैं बात करूँ यहाँ पर कुछ फोर्मूले आ जाते हैं जैसे sin square theta plus cos square theta equal क्या होता है 1 होता है ठीक है यदि मैं यहाँ से cos की value निकालना चाहूं तो cos square theta equal आ जाता है 1 minus sin square theta या फिर आप कहलेजे sin square theta equal होता है 1 minus cos square theta तो यह सब चीज़े आपको याद रखनी है ठीक है इसी के साथ साथ एक cos 10 cos आपको clear हुआ इसी के साथ साथ एक formula होता है आपको यह 3 formula मैं 3 formula होते है 1 plus 10 square theta equal क्या हो जाएगा सेक square theta और इसी तरीके से 1 plus cos square theta equal होता है cos square theta बात के लिए समझ आया चलिए जी देखो यह formula आपको याद रखने है ठीक है इसी से हम निकाल सकते है यदि हमें इससे tan की value निकालनी हो तो क्या हो जाएगी sec square theta minus 1 और यदि यहाँ से हमें coat की value निकालनी हो तो coat की value हो जाएगी cos square theta minus 1 बात के लिए चलिए जी मतलब आपको यह 3 formula important है आपको याद रखने है ठीक है चलिए इसके बात बात करते हैं table को हम कैसे याद रखेगे table को थोड़ा सा समझेगा table याद कैसे रखेगे देखो table में जैसे वैसे value होती है sin cos 10 man value यह होती है और यदि आप angle की बात करते हो angle क्या होता है 0 से start होता है 0 degree 30 degree 45 degree 60 degree और 90 degree ठीक है आप इसी को यदि आप radian में convert करोगे तो यह तो 0 तो 0 ही होता है इसको radian में convert करोगे तो pi by 6 आएगा pi by 4 आएगा यह pi by 3 आएगा और यह pi by 2 आएगा तो आपको सब यह याद रखना है देखो आपको याद रखने के लिए हम यह नहीं बोलेगे कि रटो आप रटने की ज़रूत नहीं है आप देखो यहाँ पर कितने अंगल है 1,2,3,4,5 अंगल है तो आप यहाँ पर 0 से लेके 1,2,3,4 पांच नमबर लिखे हमने अब पांच नमबर जब हमने लिखे यहाँ पर लास्ट में क्या आया 4 लास्ट में 4 आया तो हमने सब को 4 से divide कर दिया सबसे पहले हमने क्या लिखा 0 से लेके 4 तक 5 नमबर लिखे क्योंकि यहाँ पर एंगल कितने थे 5 एंगल थे जब यहाँ पर 4 आया लास्ट में जो आया 4 उससे हमने सभी को divide किया और इसको आरूट किया इसकी value क्या जाएगी 0 इसकी value क्या जाएगी 1 by 2 इसकी value क्या आजाएगी 1 by root 2 इसकी value root 3 by 2 और इसकी value 1 यह जो भी value निकल के आई आपको यहाँ पर put कर देनी है 0 1 by 2 1 by root 2 1 root 3 by 2 और यहाँ पर 1 बात समझ में आई sin theta की value मतलब आपसे पूछा गया sin 0 sin 30 1 by 2 यह sin 5 by 6 1 by 2 sin 45 1 by root 2 sin 5 by 4 1 by root 2 बात किलियर मतलब आपको यह याद कैसे रखना है आपको ऐसे ही याद रखना है मतलब आपको नंबर लिख लेने है 0 से लेके 4 तक लास्ट में 4 है 4 से divide किया सबका square root कर दिया आपका answer आ गया अब देखो आपको जब कोश की value निकालने हो तो क्या करेगे कोश की value निकालने के लिए आप इधर से मतलब यह यह एक हम यहाँ पे एक line दो कर लेते हैं यह इधर को अब हमने यहाँ से इसको पकड़ा और हम ऐसे घूम गए यहाँ पर आ गए जी हम हमने इसको यहाँ से पकड़ा और ऐसे घूम गए तो जो सबसे last में लिखा है वो यहाँ पे आ जाएगा जो यह वाली value है वो यहाँ पे आ जाएगी यह यहीं पे रहेगी यह वाली value यहाँ पे आ जाएगी और 0 यहाँ पे आ जाएगा मतलब आपसे पूछा जाए cos 0 1, cos pi by 4 1 by root 2, cos pi by 3 1 by root 3, cos pi by 2 0, बात के लिए चलिए जी, बात समझ आई, कैसे याद रखना है, ठीक है, इसके बात देखेगा हमें 10, 10 क्या होता है, हमको मालूम है, 10 theta होता है, sin theta upon cos theta, मतलब sin theta की value को आप cos theta की value से divide कर दीजे, 10 की value आजाएगी, आप यहाँ पे divide लगाओगे, तो यह बनेगा 0 upon 1, 0 upon 1 की value क्या होती है, 0, यह है 1 by root 2, divide में, root 3 by 2, sorry, 1 by 2, root 3 by 2, 2 से 2 cancel क्या बचा, 1 upon root 3, देखो यह value सेम है, तो कटके कितना आ जाएगा, 1, यहाँ पे भी 2 से 2 गया, तो root 3 और यहाँ पे 1, sorry, यहाँ पे infinity, ठीक है, not defined, यहाँ पे क्या जाएगा, infinity मतलब not defined, समझ आई, 10 की value कैसे निकालेगे, cos की value कैसे निकालेगे, यह सब चीजे, चलिए जी, बहुत easy है, कुछ ज़्यादा difficult नहीं है, बहुत अराम से आप इसको 2-4 practice में, यह आपके बिलक बिलकुल रट जाएगा, जब आप इसकी 2-4 बर practice कर लोगे, आपके बिलकुल रट जाएगा, आपकी value जहाँ पे भी आपको निकालने होगी, एकदम direct value निकल के आएगी, ठीक है, चलिए, जी, कुछ और concept है इसमें, trigonometric function में उसको भी जड़ा समझ लेते है, ठीक है, देख क्या होता है, जो sine की value होती है, sine theta हमेशा 1 से छोटा होगा और minus 1 से बढ़ा होगा, sine की value minus 1 से बड़ी और 1 से छोटी होगी, ठीक है, और cos की value भी minus 1 से बड़ी और 1 से छोटी होगी इसी तरह cos theta होता है minus 1, 1 से less और minus 1 से greater मतलब जो इन दोनों की value, जो sign cos की value निकल के आती है वो minus 1 और 1 के बीच में आती है, ठीक है, उससे बाहर नहीं जाती यानि के 1 से बड़ी नहीं होगी और minus 1 से छोटी नहीं होगी चलिए जी, अब देखे थोड़ा सा यहाँ पर quadrant का concept है, उसको समझ लीजेगा यहाँ पर दिया गया है, देखे, नई slide पर चलता है, यहाँ पर थोड़ा detail में समझेगे यह x-axis है, यह y-axis है, ठीक है यह सब चीजे बहुत से बच्चों को पता होगी, और कुछ बच्चे भूल गए होगे ठीक है, तो इसको थोड़ा सा revise हो जाएगा यहाँ पर देखेगा, इसको क्या बोलते हो, इसको बोलते हो, first quadrant क्या बोलते हो, first quadrant ठीक है, इसको बोला जाता है, second quadrant इसको बोला जाता है, third और इसको बोला जाता है, fourth ठीक है, बात clear, यदि मैं यहाँ पर बात करता हूँ, तो यहाँ पर x positive होता है, y negative होता है यदि यहाँ पर बात करें, तो y, sorry, यहाँ पर दोनो positive होते हैं, यहाँ पर y positive x negative देखो यदि मैं, यहाँ पर यह क्या होता है, यह होता है, origin क्या होता है, origin, यदि origin से left में जाएगे, तो यह negative होगा इस साइड जाएगे तो positive होगा यदि यहां से उपर की side जाएगे तो positive होगा और नीचे की side जाएगे तो negative होगा यदि आप इस portion में देखोगे तो सब negative होगा ठीक है इसमें देखोगे x positive y negative यहां पर सब positive यहां पर y positive x negative ठीक है चलिए जी पर लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा एंगल में समझ लेते हैं देखो यह complete angle कितना होगा complete angle होगा 90 degree यदि हम इसकी बात करें तो complete हो जाएगा 180 degree ठीक है चलिए देखो यदि हम यहाँ पर बात करते है sine, cos, 10 इन सब की यदि हम बात करें देखो जो इनके opposite होते है इनका जो विप्रीत होता है यदि मैं यहाँ पर विप्रीत की बात करूँ sine का विप्रीत क्या होता है sine का विप्रीत होता है cos, यानिके one upon cos theta यदि हम cos की बात करें तो cos theta का होता है one upon sec theta और यदि हम ten की बात करें तो यह होता है one upon quote theta, तो आप ध्यान रखेगा quadrant में जो behavior इनका होगा, वो ही इनका होगा, जो परभाव इन पर पड़ेगा, वो ही परभाव इन पर पड़ेगा, ठीक है, तो हम यहाँ पर केवल यह तीन टीनोमेट्रिक function लिखेगे, जो इन पर परभाव पड़ेगा, वो ही ब sin भी positive, cos भी positive, और 10 भी positive, लेकिन first quadrant में जाने का मतलब क्या होगा, यहाँ पर first quadrant में जाने का मतलब है, देखो यह 0 है, तो 0 से उपर कितना भी जाएगा, वो ठीक है, लेकिन यह pi by 2 है, pi by 2 मतलब 90 है, तो यह angle है, pi by 2, pi by 2, यह आप कहले जिए 90 degree, यदि मैं यहाँ से left, मतलब यहाँ से ultra हटेगे, तभी तो first quadrant में जाएगे, ultra हटने का मतलब होगा, यदि pi by 2 minus theta होगा, तो यह सारे angle कैसे होगे, positive होगे, बात समाझ जाई, लेकिन यदि हम second quadrant में चले जाते है, second quadrant में जाएगे हम, pi by 2 plus theta करने पर या फिर आप कहले जिए 90 plus theta करने पर, यदि ऐसा case होगा, तो second quadrant में केवल आपका sin positive होगा, cos भी negative होगा, 10 भी negative होगा, बात के लिए चलिए जिए, यदि हम third quadrant की बात करें, second quadrant में एक तरीके से और चला जाएगा, जैसे यहाँ पर यदि 180 minus theta हो, क्योंकि जो एक complete angle है, यह क्या तो या तो आप इसको pi minus theta लिखिएगा, या फिर 180 minus theta लिखिएगा, ठीक है, चलिए जी, यदि हम third quadrant में पहुंच जाते है, third quadrant का मतलब होगा, pi plus theta, या फिर 180 plus theta, यह बहुत important चीज है, यदि आप इसमें confused रहोगे, तो आप कोई भी question नहीं कर पाऊगे, यह बहुत आपको basic से समझने के लिए है, ठीक है, देखे, third quadrant में आपका sign negative होता है, cos positive होता है, ठीक है, sorry, cos भी negative होता है, 10 positive होता है, बात के लिए, जो fourth quadrant होगा, देखो, यदि हम यह पूरा round गोम के आएगे, पूरा round गोम के आएगे, तो यह कितना हो जाएगा, 360, और यदि मैं 360 plus कर दू, 360 plus theta किय तो हम पूज जाएगे, first quadrant में, और first में तो सब positive होते है, 360 को हम लिख सकते है, 2 pi plus theta, बात समझ आई, लेकिन यदि मैंने लिखा, 360 minus theta, तो यह कापे होगा, fourth quadrant में, या फिर आप कह लिजे, 2 pi minus theta, तो यह कापे होगा, fourth quadrant में, और जब आप fourth quadrant की बात करते हो, तो fourth quadrant में, आपका sin भी minus का होगा, जो cos होगा, यह plus का होगा, और जो 10 होगा, यह minus का होगा, बात समझ आई, आप इसको याद रखेगा, कौन सा किसमें minus होगा, जैसे आप से बोला गया, मैंने आपको बोला, 10 pi minus theta, 10 pi minus theta, सबसे पहले आपको यहाँ पे देखना है, pi minus theta मतलब कहाँ पे है, pi minus theta म में देखना है 10 कैसा होता है negative 10 होता है negative 10 pi theta मतलब 10 theta जब आपने negative लगा दिया तो यह pi cancel हो जाएगा यहां से एक केवल क्या बचेगा theta तो आपको रखना है 10 pi minus theta equal क्या होता है minus 10 theta बात समझ आई जैसे मैंने लिखा 10 pi plus theta ठीक है तो आपने यहां पे देखा pi plus theta कौन से quadrant में third quadrant में third में 10 क्या होता है positive तो आपने क्या लिखा 10 theta बात समझ आई कैसे देखेगे ठीक है लेकिन देखो यहां पे यदि हम देखते है pi by 2 पर pi by 2 पर क्या होता है pi by 2 पर change हो जाएगा क्या sign change हो जाएगा cos में cos change होगा sign में और 10 change होगा coat में ठीक है बात समझ आई 10 किसमें change होगा coat में जैसे यहां पे समझ यहां पे थोड़ा सा समझ यहां पे क्या दिया जैसे मैंने लिखा sign 19 पलस theta तो पहले तो आप यहां पे जाओगे 90 पलस theta मतलब pi by 2 पलस theta जब आप यहां पे pi by 2 पलस theta में जाओगे तो plus का मतलब third quadrant में जाने का मतलब है कि third quadrant में क्या होगा sign plus का होगा sign plus का होगा तो यहां पे sign तो positive रहेगा मतलब positive sign रहेगा लेकिन मैंने अबी आपको बोला, यदि πाई बाई टू है तो sine किसमें change हो जाएगा? cos में, तो यहां पर आ जाएगा क्या? cos theta समझ मैं आया, जैसे मैंने लिखा 10 πाई बाई 2 पलस theta आप ने देखा πाई बाई 2 पलस theta, second quadrant है second quadrant में 10 minus का है तो आपने यहाँ पे लगा दिया minus लेकिन pi by 2 के कारण यह जो 10 है यह convert किसमें हो जाएगा coat में तो यहाँ पे आओ जाएगा coat theta ठीक है उमीद है यह concept आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा यदि फिर भी आपको थोड़ा सा कुछ confusion है तो एक बार इसको वीडियो को rewind करके देख लीजेगा आपका जो भी confusion है वो सब clear हो जाएगा ठीक है बाकी confusion हम जब exercise करेगे तो वहाँ पे सब कुछ आपका clear हो जाएगा जब आपकी exercise की जाएगी तो वहाँ पे सब कुछ clear हो जाएगा ठीक है समझाया चलिए जी इसके बाद हम कुछ next concept पे चलते है यहाँ पे आपको कुछ formula है वो याद रखने है क्या formula है formula note कर लीजेगा यहाँ पे जो sin minus theta होता है यह minus sin theta होता है जो cos minus theta होता है यह cos theta होता है और जो 10 minus theta होता है यह minus 10 theta होता है मैंने बोला जो भी इनके साथ होगा वो ही इनके opposite angle के साथ होता है मतलब opposite angle जैसे sin का opposite क्या है cos 1 मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक बार रिवाईज करा देता हूं sin theta का opposite क्या होता है sin theta को हम लिख सकते है cos 1 cos theta का opposite होता है 1 upon sec 10 theta का opposite होता है 1 upon coat बात के लिए तो जो परभाव इनके पर पड़ेगा वो ही effect इनके पर पड़ेगा तो यहाँ पे देखेगा जैसे मैंने लिखा cos theta minus theta क्या होगा minus cos theta यदि मैं sec theta की बात करूं तो minus sec theta यदि मैं quote theta की बात करूँ quote minus theta क्या होगा minus quote theta clear ये आपको याद रखने है ठीक है next देखेगा इसके बाद यहाँ पे कुछ formula है ये आपको याद रखने है क्या जैसे हमने लिखा cos x plus y ये क्या होता है ये होता है cos x into cos y minus sin x into sin y इसके साथ साथ यदि मैं यहाँ पे cos x plus y का लिखता हूँ sorry minus का लिखते है यहाँ पे plus है तो माइनस का लिखते है तो यहाँ जाए का cos x cos y plus sin x sin y यहाँ पे ध्याँ दिजेगा यदि cos में यहाँ पे plus है तो यहाँ पे minus होगा cos में यहाँ पे minus है तो यहाँ पे plus होगा लेकिन sin में ऐसा नहीं है sin x plus y equal होता है sin x into cos y plus cos x into sin y ठीक है यदि हाँ पे sin x minus y है तो यह हो जाएगा sin x into cos y minus cos x into sin y बात के लिए चलिए यह सब आपको फोर्मूले है याद रखने है ठीक है जैसे मैंने आपको बता दिया अब ही आपको बताया था sin pi y 2 minus x equal क्या होता है cos x यह सब चीजे ठीक है चलिए जी इसके साथ साथ आपको 10 के भी कुछ फोर्मूले है 10 कोट के वे भी याद रखने है जैसे मैंने लिखा 10 x plus y equal क्या होगा 10 x plus 10 y upon में 1 minus 10 x into 10 y होगा ठीक है 10 x into 10 y होगा यदि मैं लिखता हूँ 10 x minus y तो यह क्या हो जाता है 10 x minus 10 y upon में 1 plus 10 x into में 10 y देखेगा यहाँ पे plus है तो उपर plus आएगा नीचे क्या आएगा minus आएगा बात समझ आई लेकिन यदि यहाँ पे minus है तो उपर minus आएगा नीचे plus आएगा यह सब आपको concept याद रखना है ठीक है जैसे इसी तरीके से यदि मैं quote का formula लिखना चाहूँ तो quote में क्या बनेगा यदि हम quote x plus y का formula लिखते है तो यह formula होता है quote x into quote y plus है तो उपर minus upon में quote y plus quote x ठीक है चलिए जी यदि मैं यहाँ पे quote x minus y का लिखता हूँ तो यह आजाएगा quote x into quote y plus 1 upon में quote y minus quote x ध्यान दीजेगा देखो plus में तो आगे पीछे कैसे भी लिखे लो कोई effect नहीं पड़ेगा लेकिन minus में ध्यान दीजेगा जो angle बाद में होगा उसको हम पहले लिखेगे बात समझ आई quote के लिए quote के लिए जो angle बाद में होगा वो पहले लिखा जाएगा और 10 के लिए जो angle पहले होगा वो पहले लिखा जाएगा ठीक है चलिए जी इसके आगे चलते हैं some formulas बे क्या है देखो sin 2x equal होता है 2 sin x into cos x यदि मैं इसके इस्थान पर x रख देता हूँ मतलब sin x कर देता हूँ तो यह आजाएगा 2 sin x by 2 into cos x by 2 देखेगा यह जो formula है वो formula है जो tignometry के base को तयार करते है यदि आपके यह formula ही याद नहीं होगे तो आप tignometry में एक कोसन भी नहीं कर पाऊगे ठीक है तो जो सबसे सहले आपको जो basic बताया जा रहा है आपको यह एकदम concept एकदम रट लेना है आपके mind में fit हो जाना चाहिए ठीक है जो भी formula है आप किसी तरीके से भी याद रखिएगा याद रखिएगा जब हम questions कराएगे तो वहाँ पर इन सब की जो जरूरत आएगी ठीक है उन सब को हम detail में वहाँ पर use कैसे होगा सब चीजे बताएगे लेकिन यहाँ पर केवाल आपको concept बताया जा रहा है ठीक है चलिए इसके साथ साथ इसका एक formula और होता है वो होता है 10 में 2 10x upon 1 plus 10x 10 square x यह आपको याद रखना है जी दोनों इसी तरी से cos 2x का कुछ formula होते हैं cos 2x के 4 formula होते हैं वे 4 आपको याद रखने हैं क्या एक होता है cos square x minus sin square x ठीक है दूसरा होता है 1 minus 2 sin square x एक और होता है 2 cos square x minus 1 ठीक है इसके बाद होता है 1 minus 10 square x upon में 1 plus 10 square x ठीक है तो यह चारो formula आपको याद रखने है कि इसका कहां पर यूज होगा यह सब चीज़े आपको जब question कराये जाएगे वहाँ पर detail में समझाया जाएगा ठीक है चलिए जी इसके बाद चलते है next पर next में क्या होगा जैसे आपने sign cost का पढ़ा उसी तरीके से 10 का भी होगा 10 2 X क्या हो जाएगा 2 10 X upon 1 minus 10 square X ठीक है 10 2 X का क्या हो जाएगा 2 10 X upon 1 minus 10 square X चलिए जी इसके बाद हम चलते हैं 3 X के formula बार क्या sign 3 X equal होता है 3 sin X minus 4 sin cube X इसी तरह cos 3 X का होता है 4 cos cube X minus 3 cos X ठीक है ये दोनो formula आपको याद रखने हैं इसी तरीके से एक 10 का होता है 10 का भी आप याद रखेगा 10 3 X equal होता है 3 10 X minus 10 cube X upon में 1 minus 3 10 square X देखो ये तीनो formula very very important है ये आप इनको याद नहीं रखोगे तो बहुत सारे question आपके नहीं हो पाएगे ठीक है ये वो formula है जिनका अच्छे question में यूज होगा जो paper में अक्सर पूछे जाते हैं बात के लिए चलिए जी इसके बाद कुछ formula और है वहाँ पे भी नज़र डाल लेते हैं देखेगा कुछ formula है जैसे cos x plus cos y equal क्या होता है 2 cos x plus y upon 2 into cos x minus y upon 2 इसी तरीके से cos x यदि minus आजाए cos y equal हो जाएगा minus 2 sin x plus y upon 2 into sin x minus y upon 2 ठीक है यदि हम यहाँ पे sin x plus cos x की बात sin y की बात करते है cos x plus sin y की बात करते है तो यह हो जाएगा 2 sin x plus y upon 2 into cos x minus y upon 2 लेकिन यदि यहाँ पे sin x minus sin y आएगा तो आपका plus में cos x हो जाएगा और minus में sin वाला हो जाएगा x minus y y 2 देखेगा जब sin की बात आती है sin x sin y की बात आती है तो sin और cos में होगा यदि plus है तो sin का plus में होगा और यदि minus है तो cos का plus में होगा लेकिन यदि cos की बात है तो दोनों कोस में होगे और minus है तो दोनों sin में होगे बात के लिए ये सभी आपको क्या रखने है याद रखने है जी चलिए next चलते हैं इसके बाद आपको चार फोर्मुले और है वो भी याद रखने है जी क्या फोर्मुले है यहाँ पर आपको लिखना है जैसे 2 cos x into cos y equal होता है cos x plus y plus में cos x minus y के ठीक है इसी तरीके से यदि हम ल cos x into sin y equal में हो जाएगा cos x plus y और minus में cos x minus y और यहाँ पर आप minus लगा लिजेगा ठीक है तो यदि 2 sin x sin y का है तो cos cos में होगा cos x cos y का है तब भी cos cos में होगा लेकिन यदि यह दोनों change हो जाते हैं जैसे मैंने लिखा 2 sin x into cos y equal क्या होगा तब यह sin sin में होगा x plus y plus में sin x minus y बात के लिए यदि मैंने लिखा 2 cos x into sin y तब क्या होगा तब हो जाएगा sin x plus y और minus में sin x minus y बात के लिए चलिए जी तो ये चारों भी आपको याद रखने हैं तो ये ये था संपूर्ण जितने भी chapter 3 में formula है उन सब का collection ठीक है चलिए जी जितना भी concept हम chapter 3 में दिया गया है उन सब को हमने यहाँ पे क्या किया discuss किया जितने भी formula है जितना भी concept है उन सब को हमने यहाँ पे discuss कर लिया है तो जितना भी concept है यदि आपने इस वीडियो के ध्यान से देखा तो जो 11th NCRT का chapter number 3 है टिगनोमेट्रिक function यदि जो मैंने इस वीडियो में content बताया वो आपने याद रखा तो कोई भी ऐसा सवाल नहीं है जो नहीं हो पाएगा बात के लियर तो इस lecture में हमके वल इसके concept की ही बात रखते है जितना भी concept जितना भी content हमने दिया उसको आप याद रखेगा आपको हमारा परियास कैसा लगा कमेंट करके बताना ना भूलिएगा ठीक है यदि आपको हमारा यह परियास अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो के notification आपको तुरंत मिल जाए चलिए ये वीडियो था chapter 3 का केवल content और उसको concept को हम कैसे use करेगे अब हम आगे की वीडियो में करेगे exercise के सभी questions को step why step करेगे ठीक है चलिए जी thank you for watching मिलते है next वीडियो में जब तक देखते रहिएगा elite academy